हेलो बच्चो, आज है संदे और हम लोगे कहानी पढ़ेंगे, मज़ेदर कहानी, कहानी का शीर्षभ या टाइटल है मेरा खर यह मेरा खर है मैं यहाँ अपने पूरे परिवार के साथ रहती हूँ मेरे परिवार में छोटी बहन, मम्मी पापा और दादा जी दादी जी है और हमारा प्यारा सा कुट्टा टॉमी हम अपने जूते और चपल यहाँ पर उतारते हैं यहाँ हम अपने हाथ मुद होते हैं इस जगे को गुसल खाना या बादरून कहते हैं मैं अपने कपड़े खुटी पर टांगती हूँ मेरे दादा जी अपनी छड़ी कोने में रखते हैं हम अपनी चटाईया भी वही रखते हैं मेरे पापा अपनी मोटर साइकल बाहर रखते हैं लेकिन उनका हेलमेट अलमारी के उपर रहता है मेरी मा और दादी अपनी साणियां बक्से में रखती हैं अच्छा अच्छा खाना रसोई घर में पकता है जब ठन पड़ती है तो हम प्रजाईयां निकाल लेते हैं सोने वाले कमरे को पेडरुम कहते हैं जब गर्भ्या पड़ती है तो हम एक पंगा चला लेते हैं जब हमारे यहां महमान आते हैं तो हम कुर्सिया निकलते हैं जहां महमानों को बठाया जाता है उसे बैठर या ड्रॉइन रून कहते हैं तुम मेरे घर जरूर आना मुझसे मिलने चल्दी आना इस कहानी में बोली कए संध्या शक्त बताएं व्यक्ति वस्तु जगे और जानवर के नाम को संध्या कहते हैं व्यक्ति के नाम है वहन मम्मी पापा दादा जी दादी जी वस्तु हैं जूते चपल कपड़े खूंटी छड़ी चटाई मोटर साइकल हेलमेट अलमारी साड़ी बक्सा रज्जाई पंखा और कुर्सी जग है घर जानवर टॉमी कैसी लगी आपको कहानी कहानी सुनने के लिए धन्यवाद टेक केर बाई बाई झाल गाल ठा बलमारी साइक बड़ें लिए शारवी जग भी चालमारी वे जादा गाई